धिरसर कोमर्स क्लासेज में आपका एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है आज का हमारा जो टॉपिक है वो है पूझी घतवे और आयगतवे क्या है और इसमें आखिर अंतर क्या है आईए समझते हैं आज जो हम टोपिक लेकर आए हैं आपके सामने वो है पूझी गत व्याय और आएगत व्याय में अंतर बहुत सारे बच्चों की जो कमेंट रहा है वह इसके बारे में डिफरेंस बताने के लिए रहा है तो आईए समझते हैं पूझी गतव्याय और आईगतव्याय में क्या difference है सबसे पहले जो difference हमने लिखा है वह है इसके अंतर का ही लिखा है स्थाई संपत्यों को क्रे करने और उनकी कारिच्षमता में बृद्धी करने है तू किया गया व्ये पूजी गत्वे कहलाता है जैसे भवन, मसीनरी, फरनीचर, भूमी, आदी इसका मतलब हुआ जब भी कोई संपत्ती हम खरीदते हैं चाहे जमीन खरीदे, चाहे भवन खरीदे, मकान खरीदे, फरनीचर खरीदे, मसीन खरीदे उस पर दो तरीके से खर्च होता है पहलत हम उसी को डारेक्ट खरीद लेते हैं या उसको बाद में हम लाने, लगाने, ले जाने में खर्च करते हैं तो ये सब जो खर्च होता है यह भी पूजीगत व्याय में ही होता है मालो हमने मसीन खरीदी दिल्ली से 50,000 रूपए की लाने का खर्चा हो गया उसका भाड़ा 10,000 रूपए ता अब उसका ये दाम 50,000 नहीं माना जाएगा उसका दाम 60,000 रूपए माना जाएगा इसी परकार से जो भी खर्च इन संपत्तियों के कारिछमता में बृद्धी करने क लिए यानि कि पहले इस मसीन में कोई कमी थी जिसकी वजह से यह इतना प्रोड़क्ट नहीं दे पा रही थी जितने कि हम आप एक्छा करते थे लेकिन बाद में हमने इस मसीन में 2-4-10,000 रूपए लगाया इसकी मरमत रिपेरिंग करवाई और इसमें कुछ सुधार हुआ तो अब यह प्रोड़क्ट 10-20-50 एक्स्ट्रा होने लग गया इसका मतलब इसकी कारिच्छमता बढ़ गई तो जो व्याय हमने इसकी कारिच्छमता को बढ़ाने में किया है वही व्याय पूझी गत व्याय कहा जाएगा जबकि आएगत जगर व्याय की बात करते हैं तो यह दिन प्रत दिन की गतविधियों को संचालित करने के लिए ही किया गया व्याय आएगत व्याय कहा जाएगा जैसे किराया किराया हम रोज देते हैं मतलब रोज का मतलब होता है कि हम हर महीने देते हैं महीने में चार बार कभी तीन बार कभी मतलब ब्योसाई के उपर डिपे क्याए के बारे में कैसा agreement किया है लेकिन हतना है कि किराया उसका continue जाएगा वह मसीन की त burnt ह Já नहीं है कि एक बार मसीन ख़रीद ली तो किराया भी एक बार दे दीया तो जन्दागी भर के लिए हमने किराया दे दिया है ऐसा नहीं होता है ऐसे ही यात्रव्य हैं, ब्याज हैं, कमीशन हैं, यह सब खर्चे आए दिन होते रहते हैं, तो जो खर्चे आए दिन होते रहते हैं, इनहीं को ही हम आए गत्व्य कहते हैं, अब बात करेंगे पूझी गत्व्य के दूसरे अंतर के बारे में, तो पूझी गत्व्य की जो प्र करेंगे यह इस्थाई संपत्ती होती है जबकि यह आयगत व्य की अगर बात करें तो इसकी प्रकिरती आस्थाई होती है यानि कि यह फिक्स नहीं है कि एक बार हमने किराया दे दिया तो अब हम हमेशा के लिए फिरी हो गए ऐसा नहीं है बलकि यह आस्थाई है इस महीने दि यह सही बात है मसीन हमने आज खरीदी है तो अब हम तीसरे दिन मसीन तो खरीदेंगे नहीं या हर महीने मसीन नहीं खरीदी जाएगी भावन अगर आज हमने खरीदा है तो कल नहीं खरीदेंगे ऐसा नहीं है कि भावन एक बार खरीदा है तो हर महीने भावन खरीदते एक प्रकार से कभी कभी ही होता है जब उनकी आवस्यक्ता होती है जब कि आयगत व्य लगतार होती रहते हैं इनके बारे में यह नहीं फिक्स होता है कि कब हो जाए पूंजी गतव दिरगावधी अथवा दीरकालीन होते हैं यानि इनको एक बार अगर हम खरीदते हैं तो इसका जो फायदा होता है काफी लंबे समय तक उठाया जाता है ये बहुत लंबे आवधी के होते हैं बहुत लंबे समय तक चलते हैं अगर हमने जमीन खरीदी है तो जमीन वरसों तक चलेगी मकान बनाया है मकान वर्स्थों तक चलेगा मसीन खरीदी है तो मसीन का भी लाब हम बहुत लंबे समय तक लेंगी उस से जो उत्पादन होगा वह बहुत लंबे समय तक होगा इसलिए कहा जाता है कि पूंजी गत्व्ये दीरगावदी अथवा दीरकालीन होते हैं जबकि आइगत्व्ये अल वर्स्थों टीरगावदी है वह बहुत कम समय की होती है तो किराया हर महीने देते हैं ऐसा नहीं है कि एक बार किराया दिया पांच साल के लिए हम स्वतंतर हो गए हैं ऐसा नहीं होता है पांचवा अंतर है इनको यानिकि पूंजी गत्व्ये को आर्थिक चेठ्थे के संप पक्ष में दिखाया जाता है जबकि आये गत्व्ययों को व्यापार खाते लाभानी खाते में दिखाया जाता है छठा पॉइंट अगर धियान देंगे तो लिखा गया है पूझी गत्व्ययों की कारी छमता में ब्रिद्धी करता है जबकि आये गत्व्ययों कमाई की छमता को बनाए रखने के लिए किया जाता है जैसे हमने मसीन खरीदी अब मसीन खरीदी तो पूझी गत्विया हो गया लेकिन अब उसी मसीन के हमने मरम्मत करा ली मरम्मत करा ली तो उसकी कारिच्छमता में बिरिध्धी हो गई अर्थात उसको हमने बना लिया है वही आएगत व्य हो गया है इसी परकार से अगर हम बात करते हैं फरनीचर की फरनीचर में मालो सोफा है कुरसी है मेज है अगर इसको हम खरीते हैं तो पूझी गत व्य हो गया अगर हम इसी में ही रंगाई पुताई करवा देते हैं उसका वारनिस पेंटिंग करवा देते हैं इसी प्रकार से साथवां तरहे पूंजी गत प्राप्तियों का मिलान नहीं किया जाता है जैसे अब हमने भर नीचर खरीदा दस अजार का डेप्रीसियसन काटा उसके बाद उसको बेचा वहां से कुछ फाइदा हुआ उस फाइदे से हमें उसका खर्च ऐसा तो कुछ हुआ नहीं जिससे हम मैचिंग करें और पता लगाएं कि फाइदा हुआ कि नुकसान हुआ इस प्रकार से पूंजी गत प्राप्तियों का कोई मैचिंग नहीं होती है अब हम बात करेंगे इसके आठवें अंतर पर उजी गत वे की अगर बात करें तो इस पर की जाने वाली वे की रासी बहुत बड़ी होती है जैसे मसीन, मसीन पर बहुत मोटी रकम खर्च होती है बिल्डिंग, मसीनरी, फर्नीचियर, भूमी इन समय बहुत मोटी रकम खर्च होती है जबकि आयगत व्या की रासी ज़ादा बड़ी नहीं होती अब किराय दिया, दस रुपए किराय दिया, पांस रुपए दे दिया, आप पांच लाख थोड़ी किराय दे देंगे, इस परकार से समझ सकते हैं कि आए गत व्याई की जो रासी होती है वह बहुत छोटी होती है, जबकि पूंजी गत व्याई की रासी बहुत बड़ी होती ह नवांतर है पूंजी गत व्ये एक बार करने से उसका लाब कई वरसों तक प्राप्त होता है यह सही है अगर हमने जमीन एक बार खरीदी भूमी खरीदी है तो उस पर हमारा जो रोजी रोजगार होगा रूटी रोजगार का या जो इंप्लॉइमेंट हम सुरू करेंगे वह बहुत लंबे समय तक करेंगे और उसको हम जल्दी नस्ट नहीं कर सकते लेकिन आएगत व्याय का जो संबंद है वरतमान के लिए होता है जैसे हमने किराया दिया तो किराया दिया तो एक महिने हमने यूच किया अब अगले महिने देंगे तो फिर अगले महिने यूच करेंगे या निक उसका संबंद जो आएगत व्याय होता है उसका संबंद उस सकते हैं पूजी गत्विया एक मुस्त बिन्योग है यानि पूजी गत्विया यानि मसीन फरनीचर बिल्डिंग इन सम्में हम एक बार में पैसा खर्च करते हैं बार बार नहीं करते हैं एक मुस्त पैसा देते हैं यानि कि अगर दस लाग की जमीन है तो हम दस लाग रुपया एक बार में ही खर्च करेंगे, उसे किस्तों में नहीं देंगे, कि एक लाख आज दे दिया, पचास जार कल दे दिया, या दो लाख रुपए दो साल बाद दे देंगे, तीन लाख रुपए चार साल बाद दे देंगे, ऐसा नहीं करेंगे, बलकि उसका पेमेंट हमें एक मु तुरंथ हमें इस खर्च को करना ही पड़ेगा। इसके बाद है, पूझी गत व्यायर राजस उत्पन करने के काम आता है, क्योंकि अगर हम मसीनों को खरीते हैं, तो मसीनों कोई प्रोड़क्ट बनाते हैं, प्रोडक्ट बनाते हैं, उसको मार्केट में बैचते हैं, बैचते हैं, तो वहां से हमें José inreate होती है, हमारी आए होती है, हमें राजस वोपराप्त होता है, जबकि आयगत व्य से सिर्फ खर्च बढ़ता है, हम जितना किराया देते जाएंगे किराया बढ़ता ही जाएगा यात्रव्य आज हमने 10 रुपे दिया है कल को कोई और काम हुआ 50 रुपे हुआ उसके और बाद में हुआ तो 70 रुपे हुआ इस प्रकार से आए गत्व्य जितना खर्च होता जाएगा वह बढ़ता चला उसमें कोई भी फायदा नहीं होगा बलकि उससे कोई इनकम जनरेट नहीं होगी बलकि खर्च बढ़ेगा ना कि घटेगा ना कि हमें इनकम होगी पूंजी गत्व्य एक सीमा से बाहर होने पर आएगत मान लिया जाता है जैसे मसीन पर 4000 रुपे तक मरमत पर खर्च किया जा जाएगा ऐसा माना गया है तब ही आएगत रहेगा यदि इससे अधिक वे हुआ तो पूंजी गत्व मान लिया जाएगा मान लीजिए हमने पूंजी गत्व्य मसीन पर किया है मसीन खरीदा है मसीन में हमने यह लिमिट डाल दी है कि 4000 रुपे तक अगर मसीन की मरमत वगयर पर खर्च होगा तो उसे हम आएगत मानेंगे अगर 4000 से जादा खर्च होगा तो उसको हमें पूंजी गत्व मानना पड़ेगा ऐसे ही आएगत्व disability बहुता है ऑक जो है प्रारम से ही आएगत्त होता है यधि परिस्थित्यों में भी समता पाई यह याईसे ही परिस्थित् ब्याय में परिवर्टित हो सकती है ऐसा क्यूं अब उद्वाहनर देख लीजिए मसीन की मरमत में सामाने खर्च हमने 4000 रूपए तक आयगत होगा ऐसे माना है यद इससे अधिक अगर हो जाती है इसके उपर खर्च तो हम इसे पूंजी गत के रूप में ब्योहार करेंगे या सेम यही प्रोसीजर इसमें भी लागू होगा लेकिन अंतर क्या होगा अंतर होगा लिमिटेशन का और परिस्थितियों का यानि इसकी परिस्थितियों के अनुकूल अगर रहेगा तो पूंजी गत से आयगत भी हो सकता है और आयगत से पूंजी गत भी हो सकता है और वही प्रकार से हमारे जो पूझी गत्वे और आई गत्वे में अंतर हैं हमने बारह अंतर पढ़े हैं जो की step by step हमने एक एक करके आपके सामने रखा है इसको आप अपने copy में लिख लेंगे लिख करके इसको पढ़ेंगे तो अब आपको सुनने के बाद यह बहुत अच्छी तरह इसका हर एक point आसानी से आपने समझ लिया है अगर समझ लिया है तो जहां तक मुझे उम्मीद है कि आप इसको लिख लेंगे लिख करके इसको आप याद कर लीजिए इस परकार से मैं इसको ऐसे इसलिए दिखाता हूँ ताकि आप इसको note करने में आपको असमर्थता नहो और आप वीडियो को रोग करके इसको लिख सकते हैं बड़े आसानी से इस परकार से आप देख सकते हैं इसको और यह हमारा जो है महतपूर्ड टोपिक है पुझी गत व्याय और आयगत व्याय में अंतर इसके बाद हम अगला टोपिक लेंगे कंपनी का लेकिन वह हमारी वीडियो हमने लगाया है यह हमारे नव निर्मित आवास के पास का है यह वीडियो हमने इसी लगाया है क्योंकि अब मैं आप से कुछ बाते करूंगा बाते इस उपलक्ष में करूंगा कि अब हम जो वीडियो अपलोड कर रहे हैं यह वीडियो आप लोग देखते भी हैं कु कुछ लोग इसको डाइरिक्ट भी देखते हैं तो मैं आप लोगों से जादा कुछ नहीं सिर्फ इतनी ही गुजारिस करूंगा कि जब आप लोग वीडियो देखते हैं तो वीडियो देखने के बाद इसको शेयर जरूर करिए मुझे इस बात का अफसोस जादा होता है कि स्टुडेंट इस वीडियो को अपलोड कर लेते हैं डाउनलोड कर लेते हैं परंतो इसका जो मुख मकसद है उससे हम दूर हट जाते हैं यानि इसको हम सेयर करने के लिए कहते हैं लेकिन आप लोग सेयर नहीं करते हो तो जो कि मुख उद्धिस है कि और भी बच्चे इससे लाभानवित हूँ तो मैं यही जो है आप से अप एक्छा करूँगा कि आप इस वीडियो से खुद लाभ तो लीजिए परंतो इसका लाभ और बच्चों तक जरूर पहुंचाईए आप वीडियो डाउनलोड कर लेते हैं करके देख लेते हैं ओ सही है देखिए परंतो इस टू डेंड जो फ्रेंड सरकिल है उसमें जरूर सेर केजिए क्योंकि इससे मेरा एक लक्ष जो कि बहुत बच्चों तक अपनी पहुंच बनाने का है वह पूरा हो जाएगा यदि हमारा इलक्ष पूरा होगा तो मुझे लगेगा कि मेरी जो महनत है वह सार्थक है निरर्थ ज़टक नहीं है और इस उपलक्ष में मैं सिर्फ आप लोगों से निवेदन कर सकता हूं आग्रह कर सकता हूं कह सकता हूं कि आप मैकसिमं बच्चों तक इस वीडियो को आवस्य सेर कीजिए इसी तरह से वीडियो देखते रहीए और अपना प्यार बनाए रहिए वीडियो को सेर करते रहिए अगर नई स्टूडेंट हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी करिए और लैटेस्ट अबडेट्स कंटिनेव लेते रहिए फिर लेकर आएंगे एक नई वीडियो जो होगी खास आपके लिए बहुत महत्पूर्ड तब तक के लिए नमस्कार जय हिंद जय भा करता है